सब्सक्राइब कीजिए मिस्टर लाड यूटूबर चानल को और बैल ऐकन को प्रेस करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हलो फ्रेंज मैं हूँ भरतेश लाड मिस्टर लाड यूटूबर में आपका फिर्ज़ स्वागत है दोस्तो आज हम सिखेंगे इलेक्ट्रिकल वायर का प्रॉपर जॉइंट कैसे करते है तो चलिए वीडियो शुरू करते है दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे देगे रेड़ कल बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लिजे उसके साड़ वाले बेल को भी प्रेस कर दिजे और जिननने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है उन सब का धन्यवाद तो चलिए वीडियो शुरू करते है तो दोस् यहां परâu परपर जोइंट करना है इसके बारे में बताऊँ ऊपर टासर तो हम ज्यादा तर कुछ इस तरह से करते हैं तो हमस्ट इस तरह से पकड़के इसे हम ऐसे गुमा के जोइन कर देते हैं ठीक है कुछ इस तरह से इस तरह से हम जोइन करके दोस्तों इसे एक सेड में फोड कर देते हैं और यहाँ पे हम इंसुलेशन टेप लगा के अपना काम चलाते हैं लेकिन दोस्तों जब भी हम अपने पाइप में या पट्टी में पीवी सी पट्टी में हम वाइरिंग करते समय हम वाइर को इधर उधर थोड़ा बहुत खीशते हैं तो कुछ इस तरह से जो है एजॉइंट जो है निकलने लगता है चूटने लगता है कुछ इस तरह से अब इसे अंदर के अंदर है छूट जाता है या तो लूज कनेक्ट हो जाता है ठीक है तो हमें जो है ऐसा जोइंट जो है नहीं करना है ठीक है तो दोस्तों हम दूसरा तरीका कुछ इस तरह से अपनाते हैं यह हमारा वाइर है तो हम इसे जोइंट करते समय जो है इसमें हम इसे कुछ वायर को हम दो इस्व में डिवाइड करते हैं कुछ इसे तरह से दूसरे वायर को भी हम इसे डिवाइड करते हैं और इसे जो है हम कुछ इस तरह से लगाके ऐसे जो है हम जाइंट मानने लगते हैं कुछ इस तरह से और यह दोनों को कुछ इस तरह से हम जाइट मारते हैं कुछ इस तरह से दोस्तों हम जाइट मारके जो है दोनों तरफ दो वायर को ऐसा फोल्ड करके हम इसको इन्सुलेशन टेप लगा के अपना वायरिंग कर देते हैं लेकिन इसमें भी दोस्तों वही प्रॉब्लम है जैसे रहे हम वायर को वायरिंग करते समय खीचेंगे तो यह जो है इसे चूटने लगेगा तो दोस्तो अब हम सीखेंगे प्रॉपर वायर को कैसे जोइंट करें ठीक है तो यह हमारा वायर है तो हम यह जो वायर को है जोस्तो कुछ इस तरह से हमें फैलाना है ठीक है और दूसरे वायर और दूसरे वायर को भी कुछ इस तरह से हमें फैलाना है हमिए और इसे हमें एक दूसरे में इसे फसाना है ठीक है बाद में डयुęt के यो और बाद में दोस्तों में कुछ इस तरह से जो है दोनों को अपोजिट में इसे लपेटना है कि इस तरह से ठीक है ऐसे जहें हमें लपेटना है कि इस तरह से दोनों तरब से हमें कि इसे लपेटना है तो यह हमारा जोईन जो है परफेक्ट हो गया है अब देख सकते हैं अब से कि जितना भी कीचेंगे तो हमारा वायर जो है यहां से छूटने वाला नहीं है ठीक है फिर हमें कि यहां पर इंस्टिलेशन टेप लगाना है तो इस तरह से ठीक है तो हमारा जोईन जोई परफेक्ट हो गया है अब दोस्तों इसे कितना भी कीचेंगे तो यह जोटने वाला नहीं है ठीक है तो आपको वीडियो कैसा लगा दोस्तों जरूर कमें किजिए मेरे चैनल के उपर नहीं हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजिए और य आपको लेव कैनल को सब्सक्राइब कर दो प्लीज मेरे तो ओड़ प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्तित अब्सक्तित।